खुल जाएंगे आपके सारे रास्ते, परीक्षा में सिलेक्शन ले तो सही। जीवन में सब होगा हासिल, तू सिलेक्शन की जिद पर अड़ तो सही।
आदित्य क्लासेस एग्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग का चैप्टर जो है भारतीय इतिहास से रहेगा और आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं GOVERNOR GENERAL OF INDIA, याद रखिएगा इससे संबंधित आज की क्लास है। यह क्लास जो है assistant professor GS paper compulsory paper के लिए इंपॉर्टेंट तो है ही है, साथ में कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम वनडे आप दीजिएगा उसमें इससे प्रश्न जरूर आते हैं। याद रखिएगा कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बार बार पूछे गए महत्वपूर्ण तथ्य आगामी परीक्षा के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं भारत की गवर्नर जनरल का ये पहला भाग है। याद रखिएगा वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए इसको दो भागों में बनाया गया। तो आइए देखते हैं आज की क्लास भारत की गवर्नर जनरल यूनिट फाइव से ही है क्वेश्चन, इसमें से हर बार एग्जाम से आते हैं। अब देखिएगा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को इस रूप में हम लोग समाप्त करने जा रहे हैं। प्रमुख कथन की वीडियो दे दी गई है, आज गवर्नर जनरल की वीडियो दी जाएगी। इसके दो पार्ट हैं, तो पहला पार्ट आज जो है समाप्त करते हैं, कल जो है इसका दूसरा भाग आएगा, ठीक है। तो गवर्नर जनरल आपको मैं समझाना चाहूँगा कि जैसे वर्तमान में राष्ट्रपति हैं, उनकी गतिविधियां हैं, आज़ादी से पहले जो है गवर्नर जनरल कहे जाते थे। कैनिंग जो है भारत के प्रथम वायसराय थे, ठीक है। ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है कि आप याद करेंगे एक साइड में भूलता जाएगा, तो इसके लिए एक तरीका हम बता रहे हैं। आप क्या करिए, शुरू से गवर्नर जनरल जो महत्वपूर्ण है, जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, जिनकी लिस्ट मैंने बना दिया है, वो आप उसको एक बार रट जाइएगा। जैसे Lord Clive, Warren Hastings, Cornwallis, Wellesley, Hasting, उसके बाद जो है आपका William Bentinck, Charles Metcalfe, Dalhousie, Canning, Mayo, Lytton, Ripon, Curzon, Hardinge द्वितीय, माउंटबेटन, सी राजगोपालाचारी, ये जो महत्वपूर्ण है, जो अक्सर एग्जाम में आ जाते हैं, आते हैं, इनको ऐसे पहले नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। जब नाम आप याद रख लेंगे तब इनके विषय में जो कंटेंट बताएंगे तो आपको बिल्कुल आपके दिमाग में बैठ जाएगा। हिस्ट्री थोड़ा बड़ा होता है, जियोग्राफी बड़ा होता है, लगता है समझ में नहीं है, लेकिन जो लोग साइंस वाले हैं उनको भी समझ में आ जाएगा, पूरी कोशिश की गई है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, पहले नाम रट जाइएगा जितने गवर्नर जनरल हैं, ठीक है। क्या जैसे आपके एग्जाम में प्रश्न कैसे आएगा, प्रश्न आ जाएगा कि ऐसे कि जालियांवाला बाग कांड के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे, चेम्सफोर्ड थे। पूछ देगा लिनलिथगो कब थे, तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय थे। पूछेगा भारत में जब पहली बार रेल चलाया गया किसके काल में चलाया गया, डलहौजी के काल में चलाया गया। ऐसे तमाम प्रश्न आते हैं कि भारत में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना किसके काल में हुआ, तो वारेन हेस्टिंग के काल में हुआ। पूछ सकता है कि सिविल के जनक किसे कहे जाते हैं, तो कॉर्नवालिस को कहा जाता है, ठीक है। ऐसे तमाम प्रश्न आएंगे। भारत में सती प्रथा का अंत किसने किया, तो विलियम बेंटिंक ने किया। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो विलियम बेंटिंक था। ऐसे प्रश्न आएगा। भारत का प्रथम वायसराय कौन थे, तो कैनिंग थे। ऐसे तमाम इंपॉर्टेंट प्रश्न जो है इससे आते हैं। कोई भी एग्जाम दीजिए, और ऐसा नहीं कि गवर्नर जनरल का एक अलग चैप्टर होता है, ये सबसे कनेक्टेड है, याद रखिएगा, ठीक है।
तो आप जानते होंगे अंग्रेजों ने सबसे पहले भारत में कहाँ से कब्जा किया, तो कलकत्ता पश्चिम बंगाल में कब्जा किया था। जब उनका एरिया सीमित था तब वो बंगाल के गवर्नर कहलाए। तो बंगाल के गवर्नर कौन कहा तो जो है क्लाइव का है, लॉर्ड क्लाइव का है, ठीक है। लॉर्ड शब्द हम बोलना उचित नहीं समझते इसलिए क्लाइव कहेंगे। यानी इनका जब एरिया सीमित था, यानी जब ये बंगाल के थे तो इनका नाम क्या था, जो है बंगाल के गवर्नर अब प्रथम कौन थे, क्लाइव थे। जब बंगाल का से इनका क्षेत्र उड़ीसा तक और आगे भी बढ़ा तब ये बंगाल के गवर्नर की जगह पे एक शब्द और जोड़ दिए, गवर्नर जनरल, ठीक है। लेकिन जब इनका क्षेत्र उड़ीसा बंगाल से भी और आगे पूरा भारत में मैक्सिमम क्षेत्रों में फैल गया, तब ये कहने लगे अपने आप को भारत के गवर्नर जनरल। जब ये समय आया तो उस समय भारत के विलियम बैटिंग थे, याद रखिएगा। तो प्रश्न क्या आता है, बंगाल के अगर पूछे बंगाल के गवर्नर तो क्या आप देंगे आंसर, क्लाइव। प्रश्न पूछे बंगाल के गवर्नर जनरल तो क्या आंसर देंगे, वारेन हेस्टिंग। प्रश्न पूछे भारत के गवर्नर जनरल प्रथम की बात हो रही है तो विलियम बैटिंग, या भारत के प्रथम वायसराय कैनिंग, ठीक है। ये सभी प्रश्नों का उत्तर आप आसानी से दे देंगे। जहां तक मुझे लग रहा है आपको बिल्कुल क्रम याद होना चाहिए गवर्नर जनरल का, ठीक है। सन अपने आप याद हो जाएगा, सन का टेंशन मत लीजिएगा, कंटेंट भी अपने आप या, याद हो जाएंगे आपको, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं, कोशिश मैं कर रहा हूँ आपको रटाते हुए चलूँ कि सबसे पहले किसको, अच्छा हाँ बीच में और भी गवर्नर जनरल होंगे और भी लोग, लेकिन उन लोग का नाम मैंने जो है स्किप कर दिया है क्योंकि एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं, ठीक है। इतना ही पढ़ लीजिए बहुत है। गवर्नर याद रखिएगा क्लाइव, क्लाइव के विषय में क्या प्रश्न आता है कि बंगाल का, बंगाल पहला बंगाल का गवर्नर, ठीक ना, यानी कह सकते हैं पहला गवर्नर बंगाल का, ठीक है। इन्होंने प्लासी का युद्ध लड़ा था, इस इन्होंने ही प्लासी का युद्ध लड़ा था। बंगाल में द्वैत शासन, याद रखिएगा दोहरा शासन इन्होंने लगा दिया था और आत्महत्या कर लिए थे इंग्लैंड में जाके, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है, पूछेगा बंगाल के प्रथम गवर्नर, क्या आंसर देंगे, क्लाइव। इन्होंने कौन सा युद्ध लड़ा था, प्लासी का युद्ध लड़ा था, ठीक है। उसके प्रश्न क्या आएगा कि सबसे पहले बंगाल में द्वैत शासन किसने लगा दिया, तो याद रखिए क्लाइव ने लगा दिया और ये आत्महत्या कर दी इंग्लैंड में जाकर। ये प्रश्न नहीं पूछेगा उम्मीद है, लेकिन आपको ट्रिक लिए बता दिया गया। अब क्या प्रश्न आएगा कि बंगाल में द्वैत शासन इन्होंने लगा दिया, दोहरा शासन लगा दिया, तो बंगाल में किसने द्वैत शासन हटा दिया, तो हटा दिया कौन, इसके आगे वाला, ठीक है। इसलिए मैं कह रहा था क्रम से अब याद करिए, इसके आगे कौन आएंगे, वारेन हेस्टिंग आएंगे। जैसे मान लीजिए कहा जाता है प्रेस का जो है मुक्तिदाता मेटकाफ को कहा जाता है, ठीक है, लेकिन प्रेस से प्रतिबंध सबसे पहले कौन लगाया, वेल्जली लगाया, ठीक है। जैसे वर्नाकुलर प्रेस एक्ट या वन मुंह बंद करने वाला नियम किसने लगाया, लिटन ने लगाया, लेकिन कौन खत्म किया, तो उसके आगे वाले कौन थे, रिपन थे, उन्होंने समाप्त किया। तो ऐसे तमाम चीजों को जो आप क्रम से याद करेंगे ना तो आधा कंसेप्ट ऐसे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। रेल डाक तार कौन खोला, डलहौजी खोला। आइए देखते हैं, इंपॉर्टेंट चीज है, इसको देखेंगे, आपको उम्मीद है ये चारों समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट और दूसरा नंबर पर हम लोग देखेंगे कि वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग ने क्या किया था, वारेन हेस्टिंग बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल। यहाँ आप देखेंगे जनरल शब्द लग गया और यहाँ क्लाइव में जन जो है बंगाल का गवर्नर ही लगा था, जनरल शब्द नहीं लगा है, इसलिए बंगाल का प्रथम गवर्नर, पहला गवर्नर क्लाइव और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल अगर पूछेगा तो वारेन हेस्टिंग लगाइएगा, ठीक है। वारेन हेस्टिंग अरबी फारसी आदि विषय का विद्वान था, याद रखिएगा। वारेन हेस्टिंग विद्वान थे, कई भाषा जानते थे। न्यायिक सेवा के जनक कहे जाते हैं। वारेन हेस्टिंग को न्यायिक सेवा के जनक कहा जाता है क्योंकि इन्हीं के समय 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया और रेगुलेटिंग एक्ट के तहत भारत में 1774 में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कलकत्ता में की गई, याद रखिएगा सबसे पहले। और प्रथम जज बने थे एलिजा इम्पे, ठीक है। इसी तरह प्रश्न आते हैं तो ये न्यायिक सेवा के जनक हैं क्योंकि इन्हीं के काल में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। कहाँ हुई थी? कलकत्ता में हुई थी। किस एक्ट के तहत हुआ था? तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत हुआ था, ठीक है। किस वर्ष में हुआ था? तो 1774 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, इनके विषय में और पॉइंट है, तीन पॉइंट है और बाकी इस पेज में है। चौथा देखिएगा, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 इसी के समय आया जिसके तहत 1774 में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुआ। महाराजा नंद कुमार अभियोग चलाकर नंद कुमार को, जैसे पूछेगा नंद कुमार अभियोग किनके ऊपर चलाया गया, इन्हीं वारन हेस्टिंग के ऊपर चलाया गया। क्यों चला गया? वो नंद कुमार को गलत फांसी दिलवा दिए थे इसलिए, ठीक है। इसी को लेकर ब्रिटेन में वारन हेस्टिंग पर महाभियोग चला गया, ठीक है। तीसरे पर आते हैं हम लोग कॉर्नवालिस, ठीक है। कॉर्नवालिस याद रखिएगा, कॉर्नवालिस को सिविल सेवा का जनक कहा जाता है, ठीक है। प्रथम भारतीय सिविल सेवा अधिकारी सत्येंद्र नाथ टैगोर, ये नाम आप याद रखेंगे। कॉर्नवालिस को पुलिस का जनक कहा जाता है। अस्थाई या इस्तिमरारी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे के, याद रखिएगा ये जन है, ये जनक है और ये कर से संबंधित होता है। इस्तिमरारी बंदोबस्त जमींदारों के साथ खेती के कर से ये संबंधित किया गया। इसकी समाधि गाजीपुर में है, याद रखिएगा। पूछ सकता है किस गवर्नर जनरल की समाधि गाजीपुर में है, तो क्या लगाएंगे? कॉर्नवालिस की समाधि कहाँ है? गाजीपुर में है। तृतीय आंग्ल, ये डेट आपको याद रखना पड़ेगा, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ उन्यासी से सत्रह सौ बानवे हुआ, जिसके परिणाम स्वरूप श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे में कॉर्नवालिस और टीपू सुल्तान के बीच में हुआ, जिसे मैसूर क्षेत्र को अंग्रेजों को सौंप दिया गया, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग, ये हमारी टीम द्वारा टेस्ट पेपर तैयार किया गया है। बिल्कुल आपको अच्छा नंबर लाने के लिए इसे जरूर परचेज करना चाहिए, जिसकी वैलिडिटी एडवर्टाइजमेंट इक्यावन तक है, याद रखिएगा। और इसको, इसमें आपको किसी भी कंटेंट को सिलेबस में दिया गया है, पहले आपको ई पी डी एफ मिलेगा, पुनः उसी ई पी डी एफ पे वीडियो मिलेगा, पुनः आपको टेस्ट मिलेगा उसी पर। यानी एक ही चीज़ को जब आप तीन तरीके से पढ़ेंगे आपके स्मृति में देर तक वो बातें रहेगा, कहीं से कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। यह प्रक्रिया गुजरने के बाद आपको फाइनल टेस्ट देना है, तब जाके आपको gs में पूर्णता आएगी। याद रखिएगा, अभ्यास करने से पूर्णता आती है, थांडाई भी कहते हैं। बिल्कुल इसकी डिजाइन ऐसी की गई है कि अगर थोड़ा इसमें समझ में नहीं आएगा तो इसमें आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इस टेस्ट सीरीज में आपको P D, E P D F notes मिलेगा, बाइलिंगुअल हिंदी अंग्रेजी में मिलेगा, साल्वर पेपर दो हज़ार चौदह से लेकर अब तक मिलेगा, याद रखिएगा।
इसमें रेगुलर प्रैक्टिस सेट आपको मिलता रहेगा, एग्जाम तक अपडेट होता रहेगा और मिलता रहेगा। इसलिए जितना जल्दी आप खरीद लेंगे उतना ही आपके लिए फायदा रहेगा, क्योंकि इसका रेट अभी उन्नीस सौ निन्यानवे है, आगे चल के बढ़ सकता है। अभी तो फिलहाल बारह सौ निन्यानवे में दिया जा रहा है, ठीक है। इसमें ऑर्गेनाइज वीडियो क्लासेस आपको मिलेगा, बिल्कुल सीक्वेंस से मिलेगा, बिना प्रचार वाला वीडियो मिलेगा। याद रखिएगा, यूट्यूब से आपको सभी पूर्ण रूप से लाभ नहीं मिल सकता, सॉफ्टवेयर खरीदने पर ही लाभ मिलेगा। टेस्ट सीरीज आप मिलेगा लेंगे आप, टेस्ट सीरीज में model paper, syllabus wise test, unit wise test आपको मिलेगा, जिसकी संख्या सैकड़ों में रहेगी। याद रखिएगा, अपनी गलतियों को एग्जाम से पहले प्रैक्टिस करके सुधारें, ताकि वो गलतियां एग्जाम सेंटर में आपकी ताकत बनके आपको जीत दिलाए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, मेरे द्वारा ये चार बुक लिखी गई है, चारों अलग अलग पुस्तक है, याद रखिएगा। इसमें ये इसको आप चाहें तो अमेजन से मंगा सकते हैं, इसमें आपको डिलीवरी चार्ज नहीं देना है और ये बुक आपको फ्री मिलेगी ओ एम आर सीट भरने के लिए। मात्र चार सौ निन्यानवे में ये बुक आपके घर तक पहुंच जाएगी। किसी भी एग्जाम को देने से पहले मेरे हिसाब से इस बुक के जितने क्वेश्चन हैं आपको दो तीन बार पढ़ के ही जाना चाहिए। बिल्कुल मेरा दशकों का अनुभव इस बुक में है, समझ लीजिए, और ये आपके जो है स्कोर को बढ़ाने में जरूर सहयोग करेगा। साथ में आपको ये ओ एम आर सीट इसमें आपको फ्री दी जा रही है, ठीक है। आइए देखते हैं आगे क्लास। आप चाहें तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इससे भी जुड़ सकते हैं। टीम इस पर पूरी वर्क करती है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं चौथा वेल्जली, ठीक है। वेल्जली के बीच प्रश्न क्या आता है कि भारत में प्रथम सहायक संधि के अंतर्गत हैदराबाद, मैसूर, तंजौर राज्य किए, ठीक है। वेल्जली के समय चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ, जिसमें टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई। प्रेस पर प्रतिबंध लगाने वाला प्रथम गवर्नर जनरल वेल्जली थे। वेल्जली को याद रखिएगा, प्रेस पर प्रतिबंध लगाने वाले प्रथम गवर्नर जनरल वेल्जली थे। वेल्जली को बंगाल का शेर कहा जाता है। हेस्टिंग के विषय में आते हैं। हेस्टिंग याद रखिएगा, वो वारेन हेस्टिंग है, ये लॉर्ड हेस्टिंग है। लॉर्ड हेस्टिंग हम इनको कहना उचित नहीं समझते, इसलिए हेस्टिंग कहेंगे हम लोग इनको। हेस्टिंग याद रखिएगा, पिंडारियों का दमन इन्होंने किया। पिंडारी कौन होते हैं? जो युद्ध में, युद्ध होने के बाद जो लूटपाट करते थे, ठीक है, उन्हें पिंडारी कहा जाता था, ठीक है। और ये कई मराठा, पेशवा, कई लोग मिलके एक, मतलब कई जातियों मिलकर ये बना हुआ था, उस समय की बात है। हेस्टिंग ने मराठा संघ की समाप्ति भी किया था, याद रखिएगा। हेस्टिंग ने पिंडारियों का दमन किया, इसमें कई लोग थे और ये मराठा संघ की समाप्ति भी हेस्टिंग ने किया था। हेस्टिंग के समय प्रथम आंग्ल नेपाल युद्ध 1814 से 1816 में हुआ था। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 में हुआ। हेस्टिंग के समय रैयतवारी या काश्तकारी बंदोबस्त में किसानों से सीधे कर लिया जाता था, ये महत्वपूर्ण है। छठवां आएंगे विलियम बैटिंग। सबसे पहला प्रश्न आता है, विलियम बैटिंग को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। विलियम बैटिंग ने सती प्रथा का अंत अठारह में नियम सत्रह क के तहत अंत किया, राजा राम मोहन राय की सहायता से किया था, ठीक है, याद रखिएगा। बंगाल में किया और पूरे भारत में सती प्रथा का अंत 1833 में हुआ। सती प्रथा आप समझ ही रहे होंगे, जौहर प्रथा भी समझ रहे होंगे। जौहर प्रथा जब जो है राजपूतान घराने की राजस्थान क्षेत्र में जब उनके पक्ष के लोग हार जाते थे तो नीचे अग्नि जलाकर ऊपर से स्त्रियां कूद जाती थी, जौहर प्रथा। सती प्रथा आप समझ रहे होंगे, पति के मरने पर जो है विधि विधान के साथ जो है जीते जी चिता पे सती हो जाना, ठीक है। भारत में सती प्रथा का सबसे पहला अभिलेख याद रखिएगा, सबसे पहला साक्ष्य जो है मिला था भानुगुप्त के, ठीक है, भानुगुप्त के अभिलेख में मिला था। यहाँ आप देखेंगे कि सती प्रथा 1833 में पूरे भारत में समाप्त हुआ, अठारह में याद रखिएगा ये जो है बंगाल से ये समाप्त हुआ। ठगी प्रथा, ठगी प्रथा का अंत स्लीमैन की सहायता से इन्होंने किया था। नेक्स्ट आप देखेंगे आंग्ल प्राच्य पाश्चात्य विवाद जो का अंत मैकाले की सहायता से किया था। फिर आप देखेंगे यानी विलियम बैटिंग ने तीन चीज समाप्त किया। पहला क्या, राजा राम मोहन राय की सहायता से सती प्रथा, स्लीमैन की सहायता से ठगी प्रथा और जो है मैकाले की सहायता से याद रखिएगा पाश पाश्चात्य विवाद को समाप्त किया था, ठीक है। बहुत ही समझदार व्यक्ति थे। और भारत में प्रथम मेडिकल कॉलेज की स्थापना कलकत्ता में इन्होंने किया था। नरबलि का अंत भारत में सर्वप्रथम किए थे। सरकारी सेवाओं में भेदपूर्ण नीति को समाप्त करने की घोषणा विलियम बैटिंग ने किया था। चार्ल्स मेटकाफ के विषय में हम लोग जानेंगे। चार्ल्स मेटकाफ को प्रेस का मुक्तिदाता या समाचार पत्रों का मुक्तिदाता कहा जाता है, क्योंकि अभी आप पीछे पढ़े थे कि वेल्जली ने क्या किया था, प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया था। तो जो वेल्जली द्वारा प्रतिबंध लगाया गया था वो मेटकाफ द्वारा हटा दिया गया, ठीक है। भारत में कागज के रुपए का प्रचलन इसी के काल में हुआ था, याद रखिएगा। भारत में सबसे पहले नोट शेरशाह सूरी ने चलाया था, लेकिन वो चांदी का नोट था। कागज का नोट सबसे पहले किसने चलाया था, मेटकाफ ने चलाया था, ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं डलहौजी, इसका सन आपको याद करना पड़ेगा 1848 से 1856 तक, ये पूछता है और इंपॉर्टेंट मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे। डलहौजी ने सर्वप्रथम भारत में रेल, डाक, तार व्यवस्था शुरू की थी, बल्कि तार व्यवस्था इस समय समाप्त हो गई है, रेल और डाक चल रहा है, ठीक है। व्यगत के सिद्धांत की नीति या हड़प नीति भारत में लाया डलहौजी, जिसके अंतर्गत सबसे पहले सतारा, जैतपुर, संबल, बघाट राज्य को हड़पा गया। अठारह में वुड डिस्पैच स्त्री शिक्षा पर जोर के लिए डलहौजी के समय भी आया था, याद रखेंगे। अठारह में रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना डलहौजी ने किया था। राजधानी भारत की कलकत्ता थी, लेकिन कलकत्ता से गर्मी के दिनों में राजधानी उन्होंने शिमला कर दिया था, ठीक है। तो भारत की राजधानी परिवर्तन कलकत्ता से शिमला कर दिया था। सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना भी डलहौजी द्वारा किया गया था। हम लोग आते हैं कैनिन। ये क्लास लंबा ना हो जाए इसलिए इसको जो है नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक जरूर करिएगा, जो लोग पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिए, और आप सबसे रिक्वेस्ट है अपने ग्रुप में इस वीडियो को जरूर आप शेयर करिए, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी हम लोग इसका अगले भाग को, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
इस समान अध्ययन की मॉडल पेपर बुक को हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषा में तैयार किया गया है, जो कि समान अध्ययन एग्जाम में किसी भी प्रदेश के ASSITPROFESSOR एग्जाम, जीडीसी प्रवक्ता एग्जाम के साथ एलटी ग्रेड, जीआईसी, टीजीटी, पीजीटी आदि एग्जाम में सहायक सिद्ध होगा। उपरोक्त एग्जाम के विगत वर्षों के पेपर का एनालिसिस करने के बाद वर्तमान एग्जाम पैटर्न पर इसको अनुभवी टीम द्वारा तैयार किया गया है, जो कि आपके समान अध्ययन जनरल स्टडीज एग्जाम के स्कोर को बढ़ाने में सहायक सिद्ध होगा। इस इन एग्जाम की कुंजी gs पेपर होता है। इसमें चार बुक में 80 मॉडल पेपर हैं, जिसमें समान अध्ययन सिलेबस के सभी क्षेत्रों से महत्वपूर्ण व चुनिंदा प्रश्न हैं, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस बुक पैक में आपको एक ओ एम आर सीट बुक और अमेजन डिलीवरी चार्ज फ्री मिलेगा। इस बुक के लिए आप संतानवे पंचानवे छियानवे दो हजार दस पर व्हाट्सएप में फॉर बुक लिखकर भेज सकते हैं, जिसमें आपको अमेजन लिंक भेज दी जाएगी। इस समान अध्ययन की मॉडल पेपर बुक को हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषा में तैयार किया गया है, जो कि समान अध्ययन एग्जाम में किसी भी प्रदेश के ASSITPROFESSOR एग्जाम, जीडीसी प्रवक्ता एग्जाम के साथ एलटी ग्रेड, जीआईसी, टीजीटी, पीजीटी आदि एग्जाम में सहायक सिद्ध होगा। उपरोक्त एग्जाम के विगत वर्षों के पेपर का।